जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है teaching wallah के ज़बरदस्त मंच में। मैं सौरभ शर्मा सामाजिक अध्ययन की कक्षा में आप सभी का स्वागत करता हूँ। थोड़ा सा विलंब हुआ कक्षा में तो उसके लिए तकनीकी कारणों की वजह से विलंब हुआ, उसके लिए क्षमा चाहते हैं। और जल्दी से सेशन से जुड़ जाइए और सेशन को एक फ्लो में अब शुरू करते हैं without wasting a single second. तो समर बैच की हम क्लासेस कर रहे हैं और यहाँ पर आज लेक्चर नंबर हमारा थ्री है और इस सेशन को हम सोशल साइंस स्टडीज़ को हम CTET के दृष्टिकोण से हर तरीके से सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ पर हम एनसीईआरटी, यहाँ पर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, यहाँ पर हम कंसेप्ट्स, अवधारणाएँ, संज्ञान में ले रहे हैं और आप सबको लगातार इन क्लासेस से एक नोट्स बनाने हैं। जैसे कि मैंने पहले भी बताया है, पिछली क्लास को मैंने आपको बताया था कि अपनी क्लास में आप एक रजिस्टर और एक पेन, इसके बिना मत आइएगा, ठीक है। तो रजिस्टर और पेन जरूर लीजिएगा। आज का जो टॉपिक है वो फर्स्ट EMPIRE और political development से संबंधित है। आज की क्लास में हम क्या-क्या करने जा रहे हैं, तो हम कुछ कंसेप्ट्स को जानेंगे SST के जो एनसीईआरटी पर आधारित होंगे। कल की क्लास में एक गृह कार्य दिया था, होमवर्क क्वेश्चन दिया था, वो करा है या नहीं ये भी देखेंगे। NCERT question based on today topic ये भी आप देखोगे। और फिर हम history, polity, geography, CTET previous year questions को देखेंगे। उसके साथ साथ हम एडिशनल क्वेश्चंस देखेंगे एनसीईआरटी पर और आज का होमवर्क क्वेश्चन के साथ सेशन को एंड करेंगे, ठीक है। मेरा ऑडियो वीडियो सब क्लियर है तो एक बार यस सर करके सूचित करेगा, ठीक है साथियों। तो यहाँ पर टॉपिक टू बी कवर्ड, आज हम सिंधु घाटी सभ्यता की बात करेंगे, ठीक है। क्या है इंडस वैली सिविलाइजेशन, क्यों इसे हड़प्पा सभ्यता बोला जाता है या सिंधु घाटी सभ्यता, इसके ऊपर आज बात करेंगे। प्रणाम, गुड इवनिंग, सुसंध्यानम, welcome everyone, good evening, good evening, good evening, good evening. आप सबके जोश को देखकर मैं यहाँ पर काफी ज्यादा एनर्जेटिक महसूस मैं भी करता हूँ, ठीक है। एनसीईआरटी क्वेश्चंस को करेंगे, CTET पीबी को, पीवाईक्यू को करेंगे और सिंधु घाटी सभ्यता को जानेंगे। रेडी है सब? यस एवरीवन, दैट्स ग्रेट, ठीक है। तो कल मैंने एक होमवर्क दिया था आपको कि जेडाइट क्या होता है या जेडाइट निम्नलिखित में से किसका एक रूप है, किसके रूप में संदर्भित किया जाता है, ये आपको बताना था, ठीक है। तो मिट्टी का एक बर्तन है, इससे सम-, इससे संदर्भित है, चीन का एक पत्थर है, या कठोर पत्थर से बने छोटे औजार को कहा जाता है, या अर्ध कीमती पत्थर है। तो ये आपको बताना था कल के होमवर्क क्वेश्चन में। देखते हैं कितने लोगों ने इसका उत्तर करा है। एक बार साथियों मैं यहाँ पर दोबारा लगा लूं ताकि पेन वर्क करे अच्छे से।
जी तो जेडाइट की बात करते हैं। अंजुम, जितेंद्र, आस्था, नितेश, शायरा बानू, अंजुम, सोनी मिश्रा, कल्पेश्वरी, बरखा बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर ध्यान रखिए, जेडाइट जो है वो चीन का एक पत्थर है साथियों, ठीक है। लगभग सभी ने इसका उत्तर सही नहीं दिया है, तो नोट कर लीजिए, गलती करने में कोई ऐसा गड़बड़ नहीं है, पर गलती का सुधार जरूर करना चाहिए, ठीक है। सी इसका सही उत्तर नहीं होगा। ये देखिए, ये होता है जेडाइट, एक चीन का पत्थर है, ठीक है, चाइना से लाया गया था और बहुत ही ज़्यादा ये एक कीमती पत्थर के तौर में देखे जाने लगा। प्रारंभिक काल की बात है जब जेडाइट चीन का एक पत्थर था, इसे कहा जाता था, लाया गया था वहाँ से, और आमतौर पर ये हरे और नीले रंग का होता है, सफ़ेद रंग में भी पाया जाता है और पायरोक्सिन खनिज है, ठीक है। अगर इसकी नेचर या प्रकृति पूछी जाए तो ये पायरोक्सिन एक खनिज है और जेडाइट जो है वो आयरन और एल्यूमिनियम के सिलिकेट को कहा जाता है, ठीक है। सोडियम, एल्यूमिनियम, आयरन, तीन जो धातु जेडाइट में मिलते हैं, कौन से? आयरन, एल्यूमिनियम और सोडियम, ठीक है साथियों। तो इसे नोट कर लीजिएगा, चीन का एक पत्थर है, तो बी इसका सही उत्तर होगा। और मोहम्मद तबारक ने बिल्कुल सही उत्तर दिया है, बाकी सब पारुल पांडे ने भी बिल्कुल सही उत्तर दिया है, बहुत बढ़िया। चलिए शुरुआत करें आज की क्लास का। आज है 14 नवंबर बाल दिवस और हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का जन्मदिन भी है और बाल दिवस के लिए आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। आप सब बच्चों से घिरे हुए होते लगातार एक सकारात्मक ऊर्जा दे जाते हैं। आप कितने भी परेशान हो, एक छोटे बच्चे को आप देख लेते हैं, एक बच्चे को स्कूल जाते हुए देख लेते हैं, स्कूल से आते हुए देख लेते हैं, तो मन खुश सा हो जाता है, हो जाता है ना, ये आपने महसूस करा होगा। तो बच्चे इसीलिए ही भगवान का रूप कहा जाता है, क्योंकि आप कितने भी उदास हो, कितने भी आप परेशान हो, आपके मूड में परिवर्तन कर देते हैं और एक बेहतरीन ऊर्जा का संचार हम देखते हैं जैसे ही हम बच्चों को अपने सामने महसूस करते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में पहला प्रश्न आप सभी से संबंधित, आप सभी को इसका उत्तर देना है। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान सोने से संबंधित है जो कि प्राचीन नगरों में पाया जाता था? ठीक है, which among the following places are best related with gold that were found in ancient cities of. ठीक है, तो आपको बताना है जो गोल्ड है वो कहां पाया जाता था, ईरान में, ओमान में, हड़प्पा में या कर्नाटक में? ये आपको बताना है फटाफट। <laughs> मीनाक्षी कह रहे सर आज बाल दिवस पे टॉफी नहीं मिलेगा, तो आप बाल नहीं हैं, ठीक है, आप बच्चे नहीं हैं, आप सब अब स्नातक स्नातकोत्तर हो चुके हैं, आप सब CTET की तैयारी कर रहे हैं, तो आप टॉफ़ी दीजिए अब, ठीक है। अब वो दिन आ गए जब आप टॉफ़ी डिस्ट्रीब्यूट करें, अब कहते हैं ना कि बचपना कभी जाता नहीं है, हमारे अंदर हर एक मैच्योर व्यक्ति के अंदर भी एक बचपना छुपा होता है। तो मीनाक्षी जी के कमेंट से वो बचपना दिखते हुए, ठीक है। तो यहाँ पर उत्तर आते हुए सभी का बहुत ही बढ़िया, कर्नाटक इसका बिल्कुल सही उत्तर है। कर्नाटक में आप देखते हो आज भी सबसे ज़्यादा जो गोल्ड के रिजर्व्स देखे जाते हैं वो कर्नाटक में देखे जाते हैं, और प्राचीन काल में भी जो गोल्ड आया है वो कर्नाटक से आया है। और एक बहुत ही प्रसिद्ध के जी एफ आपने सुना होगा, कोलार गोल्ड फील्ड्स, ये भी कहाँ पाए जाते हैं? ये भी साथियों कर्नाटक में पाए जाते हैं, ठीक है। तो कर्नाटक गोल्ड के लिए प्रसिद्ध है भारत के अंदर, आज से नहीं प्राचीन काल से, इसे नोट कर लीजिएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? भीमबेटका गुफाएं कहाँ स्थित हैं? भीमबेटका की जो गुफाएं हैं वो आपको अरुणाचल प्रदेश में मिलेगा, आंध्र प्रदेश में मिलेगा, मध्य प्रदेश में मिलेगा या हिमाचल प्रदेश में मिलेगा। भीमबेटका की गुफाओं से लगातार प्रश्न आता है, आपके CTET में आता रहा है, ठीक है। सर मुझे चॉकलेट चाहिए, मैं बच्ची ही हूँ, कोई बच्चे नहीं है आप, ठीक है। और रिजल्ट जो होगा वही चॉकलेट है, ठीक है। तो एक डेढ़ महीने बाद एग्ज़ाम है, एक डेढ़ महीना बचा भी नहीं है, और रिजल्ट भी आ जाएगा आपका, फरवरी तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, CTET क्वालिफाइड है, उस दिन हम दिल खोल के चॉकलेट्स बांटेंगे, ठीक है, टॉफ़ी बांटेंगे। तो एक अच्छे से हम यहाँ पर गैदरिंग करेंगे और आपको टॉफ़ी बांटेंगे, क्लियर। चलो, मध्य प्रदेश बिल्कुल सही है। तो भीमबेटका की गुफाएं एक प्राथमिक स्रोत है, ये बात आप जानते हैं। यहाँ पर आरंभिक आखेटक और आरंभिक शिकारी पाए गए हैं, एब्सोल्युटली करेक्ट। प्राथमिक स्रोतों में से एक है भीमबेटका की गुफाएं, और किस प्रकार शिकार होता था, यहाँ पर ऐसी चित्रकला, ऐसी शिलालेख, ऐसी इंस्क्रिप्शंस देखी गई हैं भीमबेटका की गुफाओं में, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। एक बंदरगाह कहाँ पाया गया है? डॉकयार्ड जो है इन किस शहरों में डॉकयार्ड पाया गया ये आपको बताना है। तो बेट द्वारका में पाया गया, धोलावीरा में पाया गया, देसलपुर में पाया गया या लोथल में पाया गया? बंदरगाह डॉकयार्ड कहाँ पाया गया? जल्दी से इसका उत्तर करिए फटाफट से। ग्रेट, जल्दी से इसका उत्तर करना है, कहाँ पर एक डॉकयार्ड पाया गया है, ठीक है। ये मैंने कल की क्लास में भी बताया आपको। हाँ हाँ, ऑनलाइन नहीं मिलेगी रंजू जी, आपको ऑफलाइन ही मिलेगी, ठीक है। क्या समझे, क्या टॉफ़ी समझ के ऑनलाइन समझा क्या? हाँ, ऑफलाइन टॉफ़ी मिलेगा, ऑफलाइन चॉकलेट मिलेगा, ठीक है। चलो आ जाओ। तो यहाँ पर हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो लोथल बिल्कुल सही है, ठीक है। लोथल, लोथल जिसे आप पोर्ट सिटी भी कहते थे, यहाँ पर एक डॉकयार्ड पाया गया, एक बंदरगाह पाया गया, और खंबात की खाड़ी में, इसके समीप है, खंबात की खाड़ी के समीप है लोथल, गुजरात में।
गुजरात सिंधु घाटी सभ्यता का वो क्षेत्र है जहां पर सबसे ज्यादा स्थल भी मिले हैं, ठीक है। शीतल आपके कमेंट्स भी शो हो रहे हैं, ठीक है, डोंट यू वरी. निम्नलिखित में से किस राज्य में हड़प्पन स्थलों की सबसे बड़ी संख्या पाई गई है? लो देखिए और पूछ पूछ, जो प्रश्न हम सोच रहे थे वो आ गया। अरे मेरठ की कुड़ी मौनी शर्मा, बहुत बढ़िया स्वागत है क्लास में। पंजाब, हरियाणा, गुजरात, जम्मू एंड कश्मीर, कहां पर देखे गए हैं सबसे ज्यादा संख्या हमारे स्थलों की, ठीक है, हड़प्पन स्थलों की, ये आपको बताना है फटाफट से। पंजाब, हरियाणा, गुजरात या जम्मू एंड कश्मीर, कई बार जिक्र हुआ है, गलत करना नहीं है और फटाफट से बताओ इसको। तो गुजरात इसका बिल्कुल सही उत्तर, एब्सोल्युटली करेक्ट। गुजरात में लगभग तेरह ऐसे स्थल पाए गए हैं जिसमें आप गोलाधारा देखते हो, धोलावीरा देखते हो, आप आ, हमारे लोथल देखते हो, ये सब गुजरात के प्रमुख स्थलों में से एक हैं जो गुजरात में पाए गए हैं और सिंधु घाटी सभ्यता से गहरा संबंध रखते हैं। क्लियर? अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पांच, और प्रश्न नंबर पांच जो है वो एक केस स्टडी पर है। केस स्टडी क्या? एक केस स्टडी, जैसा कि मैंने आपको बताया, सामाजिक अध्ययन कोई आसान विषय नहीं है। इसको विवेचनात्मक चिंतन से, गहन चिंतन से, एक आलोचनात्मक चिंतन से भी पढ़ना पड़ता है। तो यहां पर मैं आपको किसी से मिलवाता हूं, आज की कक्षा में मैं आपको मिलवाता हूं किसी से। इनका नाम है कंकाला। क्या नाम है? कंकाला, ठीक है। कंकाला आपको हाई भी कर रहे हैं, आप इन्हें हाई कर सकते हैं। कंकाला की जो आयु है वो सैंतालीस सौ वर्ष है साथियों। कंकाला फेसबुक पे आपको नहीं मिलेंगे, कंकाला आपको इंस्टा आईडी पे नहीं मिलेंगे, कंकाला ने कोई स्नैपचैट का अकाउंट भी नहीं बनाया है, कंकाला आपको यहाँ सौरभ सर की क्लास में मिलेंगे। तो कंकाला के संबंध में कुछ प्रश्न हैं, इन पर आज हम केस स्टडी करेंगे। कंकाला की एक महिला मित्र भी है, ठीक है। आपको पहचानना है इनमें से कंकाला कौन है, ए या बी। ये कंकाला ए और बी में से कौन कंकाला है ये आपको बताना है, जल्दी से फटाफट। तो इन दोनों में से कोई ना कोई एक कंकाला है, ठीक है। तो कंकाला है कौन और कंकाला की महिला मित्र कौन है, ठीक है, ये आपको पहचानना है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। तो अब यहां पर अगर आप पिछले का उत्तर दे पाए तो अल्फा और बीटा दो चित्र मैंने आपको और दिखाए, इनमें से कंकाला कौन है। तात्पर्य क्या है? कहने का तात्पर्य यह है कि यदि हमारे पास उत्खनन के दौरान दो कंकाल हमें प्राप्त होते हैं, मिलते हैं, और हमें पहचानना है कि ये कंकाल महिला का है या पुरुष का है, तो कैसे पहचानेंगे, ठीक है। ये आपके CTET में पूछा गया प्रश्न है साथियों कि कैसे पहचानेंगे कि कोई कंकाल महिला का है या पुरुष का है, ठीक है। तो अक्सर लोग ए कह रहे हैं, कुछ बी कह रहे हैं, तो ध्यान रखिए।
ये पहचाना जा सकता है सिर्फ और सिर्फ इनके बोन स्ट्रक्चर से, ठीक है। किससे साथियों? जो अस्थियों की संरचना है, जो हड्डियों की संरचना है, तो हड्डियों की संरचना के माध्यम से ही हम बता सकते हैं कि कोई कंकाल महिला का है या पुरुष का है। जैसे अक्सर ये माना जाता है, एक रूढ़िवादी सोच है कि महिलाएं जो होती हैं उनकी हाइट छोटी होती है, ठीक है। तो क्या ए है, ए वाला हाइट बड़ा है और बी वाला हाइट छोटा है, तो क्या ए एक महिला का है और बी एक पुरुष का है? ए एक पुरुष का है और बी एक महिला का है? नहीं, हम हाइट के आधार पे नहीं बता सकते कोई कंकाल महिला का है या पुरुष का है, हम बोन ढांचे के आधार पे बता सकते हैं। अगर किसी ने आभूषण पहने हुए हैं, ठीक है, मान लीजिए इस कंकाल ने रंग बिरंगे आभूषण पहने हुए, ठीक है, तो क्या ये कंकाल किसी महिला का होगा? क्या आप ये बता सकते हो ये कंकाल महिला का होगा? तो आंसर है नो। किस आधार पे बताएंगे? प्राचीन काल में पुरुष भी आभूषण पहनते थे, प्राचीन काल में पुरुषों के जितनी हाइट वाली महिलाएं भी मिलती थी, ठीक है, तो महिलाओं की और पुरुषों की हाइट जो है वो लगभग बराबर भी होती थी, क्लियर। तो यहां पर हम बता सकते हैं सिर्फ और सिर्फ ये जो हड्डियों में गैप है, जो हिप बोन आप कहते हैं, ठीक है, जो पेल्विक वाला एरिया होता है, तो इस ढांचे को देखकर कहा जाता है कि कोई कंकाल महिला का है या पुरुष का है, ठीक है। क्योंकि प्राचीन काल रहा हो, आधुनिक काल रहा हो, मध्यकालीन भारत रहा हो, कैसा भी विश्व रहा हो, हमेशा से जो भगवान ने जो क्षमता दी है, जो शक्ति दी है बच्चे पैदा करने की, वो महिलाओं को ही दी है। ऐसा तो नहीं है प्राचीन काल में पुरुष बच्चे को जन्म देते थे, नहीं। तो बच्चे जन्म करने के लिए या बच्चों को जन्म देने के लिए जो हड्डियों का ढांचा है वो महिलाओं का कुछ अलग होता है, जिसमें पेल्विक रीजन में गैप ज्यादा होता है, ठीक है। तो ए वाली जो है ये एक महिला का कंकाल है और बी वाला जो है ये पुरुषों का कंकाल है। कंसेप्ट समझ आया? तो क्वेश्चन आया आपके एग्जाम में, ठीक है, आपके एग्जाम में CTET के एग्जाम में एक प्रश्न आता है, इसे ध्यान से पढ़िए, प्रश्न नंबर पांच, और कंसेप्ट जानने के बाद अगर आप गलत किया तो फिर देख लेना, फिर खैर नहीं, ठीक है। एक महापाषाण कालीन कब्र कहाँ में दो कंकालों के अवशेष थे, दोनों में से एक महिला के कंकाल का पता लगाने का उपयुक्त तरीका क्या होगा? अस्थि संरचनाएं, कंकालों पर आभूषण, कंकाल का आकार या कंकालों के साथ मिला खाना बनाने का बर्तन। जल्दी से इसका उत्तर करिए फटाफट, देखते कौन सही उत्तर करता है। फटाफट उत्तर करो भाई। इनमें से कौन से प्रोबेबल रीजंस हैं, वो कारण हैं जिससे आप पता लगा सकते हैं कि कोई जो कंकाल है वो महिला का है, पुरुष का है। शीतल, कुलदीप, मलका, अंजुम, अर्चना, अनुपमा, अनु गौतम, पुतुल, बहुत बढ़िया भाई, इंदु, सोनी मिश्रा, वाजिद अली, बरखा, अंजुमारा, रमा देवी, बहुत बढ़िया।
अनु गौतम बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर ध्यान रखिए सिर्फ और सिर्फ पहला कारण होगा, ठीक है। कंकालों पर आभूषण नहीं होगा, कंकालों का आकार नहीं होगा। आकार किसी महिला का बड़ा भी हो सकता है और पुरुष का छोटा भी हो सकता है। कंकालों के साथ मिला खाने बनाने के बर्तन, प्राचीन काल में सिर्फ महिलाएं खाना बनाती थी, ऐसा नहीं है। वो आज की एक रूढ़िवाद सोच आप कह सकते हैं, जो एक स्टीरियोटाइपिंग थिंकिंग है कि खाना बनाने के लिए तो सिर्फ महिला है और सूट बूट पहनकर, सूटकेस लेकर या एक अच्छा सा बैग लेकर पुरुष ऑफिस जाएंगे। ये पहले या आप कह सकते हैं एक स्टीरियोटाइपिंग थिंकिंग है, लेकिन पहले भी ऐसा नहीं होता था। पहले खाना पुरुष भी बनाते थे, महिला भी बनाते थे। तो तीनों गलत हो गए और क्योंकि गलत हो गए तो सही आंसर ओनली वन हो गया, ठीक है। पहला कथन बिल्कुल सही है, इसीलिए ऑप्शन ए करेक्ट है। चलिए अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता वास्तुकला के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? निर्माण में मिट्टी की पकी ईंटों का उपयोग किया गया था, उनकी जल निकास व्यवस्था उन्नत थी जो प्रत्येक घर के मुख्य जल निकास से जोड़ती थी, सड़कों का ग्रिड पैटर्न आम विशेषता थी, या सिंधु घाटी सभ्यता में अन्न भंडार आमतौर पर सभी शहरों में अनुपस्थित थे, ठीक है। तो इनमें से कौन सा कथन जो है वो गलत है, आपको नॉट करेक्ट बताना है जो गलत है। करिए उत्तर इसको। प्रश्न नंबर छह का उत्तर करिए। और मौनी शर्मा का उत्तर आया है, गजला प्रवीण का उत्तर आया है, सूर्यकांत चंडेल, बहुत बढ़िया। कौन सा कथन गलत है, इनकरेक्ट बताना है, ध्यान दीजिएगा। इसीलिए मैं आपको बताता हूं, सोशल साइंस का पेपर जो है उसमें आपकी कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स यानी जो आपकी रीड करने की क्षमता है वो ज्यादा मैटर करती है। आपने प्रश्न को सही ढंग से पढ़ा है नहीं। एग्जाम देते वक्त वो प्रश्न पत्र आपको इजी लगेगा, घर आते हुए आप खुश होके आओगे कि पेपर बहुत इजी था, रिजल्ट वाले दिन पता चलेगा कि पेपर कितना इजी था, ठीक है। तो वो गलती मत करना। और यहां पर डी बिल्कुल सही है। सिंधु घाटी सभ्यता में अन्न भंडार आमतौर पर सभी शहरों में अनुपस्थित थे, ये कथन गलत है। वो शहर जहां पर बाढ़ आती थी तो वहां पर अन्न का भंडार नहीं रखते थे, या फिर हम कुछ शहरों में अन्न का भंडार थोड़ा ऊंचे स्तर पर रखते थे कि अगर बाढ़ आ जाती है या पानी रुक जाता है तो उससे हमारा अन्न बेकार ना हो, वेस्ट ना जाए। तो कुछ शहरों में थी व्यवस्था, कुछ शहरों में नहीं थी। तो डी कथन बिल्कुल गलत है, और क्योंकि ये गलत है इसलिए सही आंसर है। मिट्टी के पकी ईंटों का उपयोग किया गया था, यस, ठीक है। उनकी जल निकासी व्यवस्था अच्छी थी, यस, ये भी सही है, उन्नत थी। सड़कों का ग्रिड पैटर्न आम विशेषता थी, यस, ये भी कथन सही है। तो चलिए कुछ बातें करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की। सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान भारी मात्रा में हमें ईंटें मिली हैं।
अगर मैं भारतीय पुरातात्विक जो विभाग है उनके जनक की बात करूं, अलेक्जेंडर कनिंघम की बात करूं, जो फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी भी बोले जाते हैं, तो उनको शक हुआ, उनको एक डाउट हुआ कि इतनी भारी ईंटें आ कहां से रही हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता के उत्खनन के दौरान हमें भारी मात्रा में मिली है, क्या ईंटें मिली हैं, ब्रिक्स मिली हैं। कुछ पुरातत्वविदों ने यह भी माना कि ये जो सभ्यता है ये दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता हो सकती है। दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता है कौन सी? दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता अब तक हम मेसोपोटामिया को मानते आए हैं, जो 4000 ईसा मसीह पूर्व या 4000 बीसी के करीब है। परंतु कुछ पुरातत्वविद ये मानते हैं कि ये दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता रही होगी। ऐसा क्या इसमें फीचर देखा? तो ये जो एक सभ्यता थी, ये एक शहरी सभ्यता थी या अर्बन सिविलाइजेशन थी। तो जिनके शहर इतने पुराने हैं उनके गांव कितने पुराने होंगे, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। हमारे पास सिंधु घाटी सभ्यता के गांव के अवशेष नहीं है, विलेज डेवलपमेंट्स नहीं है। पहले शहर आते कि पहले गांव आते हैं? तो अगर आप डेवलपमेंट ऑर्डर देखें तो पहले गांव आएंगे, उनका डेवलपमेंट होगा और फिर शहर आएंगे। क्लियर है ये बात? तो यहां पर हमें जब इतना पुराना शहर ही मिला है, 4300 वर्ष पुराने शहर है इनके, तो इनके गांव तो और भी पुराने रहे होंगे। क्लियर? अब यहाँ पे जो मकान पाए जाते थे साथियों, उन वो वो पकी हुई ईंटें के होते थे, ठीक है, जिनकी लाइफ बहुत ज्यादा होती है, बर्न ब्रिक्स जिन्हें कहते हैं, पक्की ईंटें, ठीक है, पक्के मकान। आप इसे इमेजिन करिए, कल्पना करिए कि 4700 वर्ष पुराने पक्के मकान, ठीक है, आज भी जो मकान पाए जाते हैं, अधिकांश भारत का आप अवलोकन करेंगे तो बहुत जगह आपको कच्चे मकान मिलेंगे, गांव में जाएंगे कच्चे मकान मिलेंगे, ठीक है, लेकिन यहाँ पर आपको पक्के मकान मिले। वेल पैक्ड ईंटों का एक पैटर्न होता था, इंटरलॉकिंग पैटर्न होता था, एक बार जहां ईंट को रख दी वहीं रखी रहती थी, वो स्थिर रहती थी, स्टेबल रहती थी। तो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते थे, ठीक है। उसके बाद ग्रिड पैटर्न आप देखिए, ग्रिड पैटर्न क्या होता है? ये सिंधु घाटी सभ्यता है, तो यहां पर जो सड़कें हैं वो कितने कोण पर एक दूसरे को कट कर रही हैं? 90 डिग्री के कोण पर एक दूसरे को कट कर रही हैं। अगर आप इन सड़कों का पैटर्न देखेंगे तो ये 90 डिग्री के कोण पर एक दूसरे को कट कर रही हैं या काट रही हैं। ऐसी जो विशेषता देखी जाती है, ये शहरी व्यवस्था है या गांव की व्यवस्था है? तो ऐसी व्यवस्था शहरों में देखी जाती है क्योंकि ये प्लानिंग के माध्यम से बनाए जाते हैं, ये किसी नीति के माध्यम से बनाए जाते हैं। गांव में ऐसी व्यवस्था नहीं देखी जाती, ठीक है। तो ध्यान रखिए, ये भी एक प्रूफ है, एक एविडेंस है, एक साक्ष्य है कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो टाउन प्लानिंग मिली है, जो शहरी नीति मिली है, वो ग्रिड पैटर्न के आधार पे है, जहां पर सड़कें एक दूसरे को 90 डिग्री के कोण पर कट करती हैं। यहाँ की निकासी प्रणाली, जबरदस्त निकासी प्रणाली थी। सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो सिंधु नदी के तट पर आप सिंधु वाली क्षेत्र में देख सकते हो। इस साल भी आपने ऑब्जर्व करा पाकिस्तान में कितनी भयंकर बाढ़ आई है, तो उस जमाने में भी बाढ़ जो है वो एक कॉमन फिनोमिना होता था, बाढ़ आती रहती थी। तो निकासी प्रणाली जबरदस्त करना वहां पर मजबूरी भी थी और यहाँ का जो ड्रेनेज सिस्टम था जबरदस्त था। आप देख सकते हैं, नालियां देख सकते हैं, ये नालियों का निर्माण करवाना और नालियां एक दूसरे को 90 डिग्री के कोण पर कट कर रही हैं, तो इतनी जबरदस्त व्यवस्था आज भी कई गांवों में नहीं है भारत के, या बहुत विश्व का आप अवलोकन कर सकते हैं। तो इतनी जबरदस्त नालियों का निर्माण कराना, निकासी प्रणालियों का निर्माण कराना, ये साबित करता है कि वो एक शहरी व्यवस्था थी। शरीर और आत्मा की शुद्धि के लिए महान स्नान टैंकों का उपयोग कराना, तो वो धार्मिक भी थे, वो धार्मिक में भी बिलीव करते थे, धर्म में भी बिलीव करते थे। तो ये जो जगह है महान स्नानागार, जरा कमेंट करके बताइए कहाँ पाई गई, सिंधु घाटी सभ्यता के कौन से स्थल में पाई गई है महान स्नानागार, जिसे ग्रेट बाथ के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पर लोग अपने शरीर और आत्मा के शुद्धिकरण के लिए आते थे और महान स्नान जो करते थे वो टैंकों का उपयोग करते थे। और यहाँ पर माउंट ऑफ डेड के नाम से जाना जाता है, मृतकों का टीला। कौन सा शहर है वो? मृतकों का टीला। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मोहनजोदारो, पारुल पांडे ग्रेट, ठीक है, मोहनजोदड़ो या Mohenjodaro, Anuradha Priya great, absolutely correct, ठीक है। डॉकयार्ड, बंदरगाह कहाँ मिला? बंदरगाह जो आपको देखा गया वो कहाँ मिला है? तो बंदरगाह जो मिला है वो लोथल में मिला है, खंबात की घाटी के पास। तो यहाँ पर जहाज आके रुकते थे और वस्तुओं का आदान प्रदान करते थे। ये दूसरे सभ्यताओं से अपने संबंध, अपने अंतरराष्ट्रीय संबंध बनाते थे ट्रेड के माध्यम से, व्यवसाय के माध्यम से। जैसे इजिप्शियन सिविलाइजेशन, जो मिस्र की सभ्यता है, वहां से कुछ ऐसे अवशेष मिले हैं, वहां पर ऐसे कपड़े मिले हैं जो सिंधु घाटी सभ्यता से मेल खाते हैं। यहाँ की मोहरें वहां पर मिलना, वहां की मोहरें यहाँ पे मिलना, इस बात का सबूत है कि एक गहरा संबंध मिस्र की सभ्यता, चीन की सभ्यता से रहा है सिंधु घाटी सभ्यता का। हड़प्पन सील, ये जो मोहरें हैं ये इस बात को साबित करती हैं, ठीक है। जो ये हड़प्पा की सील्स हैं, इस पे एक जानवर की आकृति होती थी और आमतौर पे जो जानवर होता था वो एक ताकतवर जानवर होता था। तो ये अपनी मोहरों पर एक ऐसे जानवर बनाते थे जो ताकतवर होते थे। क्यों ऐसा क्यों? जैसे आप देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, आपको एक बुल दिखाई दे रहा है, एक सांड दिखाई दे रहा है जिसके ऊपर एक हम्प है, हम्प यानी कुबड़ है। तो इसका मतलब ये जो बुल है, ये जो सांड है, ये बहुत ताकतवर है, बहुत शक्तिशाली है। तो कुबड़ वाला बैल एक ऐसे नेता के प्रतीक, एक ऐसा लीडर का प्रतीक होता था जिससे यह साबित हो कि हम एक सभ्यता के तौर में बहुत ताकतवर हैं और हमारी रक्षा के लिए हमारे लीडर्स हैं, ठीक है। तो ये इस बात का सभी सबूत है, हमेशा मोहरों पर एक ताकतवर जानवर रखा जाता था, ठीक है, बिल्कुल सही है। अगला टेराकोटा टॉयज, ठीक है, तो खिलौने भी होते थे। अब किन के लिए, आज कौन सा दिवस है साथियों, आज कौन सा दिवस है? आज बाल दिवस है ना, आज चिल्ड्रंस डे है, तो बच्चों को कैसे भूल जाएंगे, बच्चे तो उनके भी होते थे। तो बच्चों के खेलने की व्यवस्था भी थी, तो कुछ ऐसे खिलौने पाए जाते थे जो टेराकोटा से बने होते थे। ये बच्चों के मनोरंजन के लिए और बच्चों के खेलने की व्यवस्था भी होती थी। सिटाडेल क्या होता था? सिटाडेल दुर्ग, सिटाडेल जो है साथियों, दुर्ग जिसे हम कहते हैं, ये पश्चिमी छोर पर कौन सी दिशा में होता था? वेस्ट, पश्चिमी छोर पे होता था और ऊंचाई पे होता था। सीढ़ियों के माध्यम से यहां तक जाया जाता था, स्टेप्स बाय स्टेप्स, ठीक है। तो यहां पर स्टेयरकेस होता था या सीढ़ियों के माध्यम से यहां तक जाया जाता था। जो रिहायशी लोग होते थे या फिर जो आप कह सकते हैं रॉयल फैमिली होती थी, वो सिटाडेल में रहते थे और ये पश्चिमी ओर रहते थे, ठीक है। तो सिंधु घाटी सभ्यता के अधिकांश जो शहर थे, जो साइट्स थे, दो भागों में डिवाइडेड था, एक तरफ वेस्ट एक तरफ ईस्ट। वेस्ट वाला ऊंचा होता है जिसे हम दुर्ग कहते थे, ठीक है। परंतु, परंतु अपवाद हर जगह होते हैं और यहां पे भी थे। तो यहां पर वो कौन सा शहर था जहां पर तीन प्रकार का वर्गीकरण देखा गया, एक ऊपरी, एक मध्य और एक निचले शहर। तो तीन प्रकार के शहर देखे गए। ये था धोलावीर जो गुजरात है, और धोलावीर जो है वो एक द्वीप, कौन सा द्वीप? खादिर द्वीप में स्थित था और ये एक परिपक्व हड़प्पा नगरी थी। परिपक्व मतलब जब हड़प्पा या सिंधु घाटी सभ्यता अपने मध्य में आ गई, जब चरम सीमा पे आ गई अपने डेवलपमेंट में, तो धोलावीर जैसे शहर देखे जाने लगे। और धोलावीर जैसे शहर में भारी, आप देखिए भारी मात्रा में एक फोर्टिफिकेशन होता था। फोर्टिफिकेशन मतलब किलेबंदी करी गई है, सिक्योरिटी का ध्यान रखा गया है और मिडिल क्लास फैमिली के लिए भी यहाँ पर व्यवस्था करी गई है। मिडिल क्लास फैमिली का होना ये सब, ये सबूत है कि वो डेवलपमेंट की ओर है, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, ऊपरी, मध्य और निचले मिडिल लेवल में वो लोग रहते होंगे जो एजुकेटेड होंगे या स्किल्ड होंगे या वो आम जनता से अलग हैं। क्लियर? उसके बाद यहां से क्वेश्चन आता है, इसे स्टार मार्क कर रहा हूं। हड़प्पा शहर कौन सी नदी के तट पर है? यह आपके एग्जाम में प्रश्न आता है। आप सिंधु नदी मार्क कर देते हो, पर ध्यान दीजिए आप रावी नदी के तट पर हड़प्पा शहर को पाएंगे। सिंधु घाटी सभ्यता अलग बात है और सिंधु नदी अलग बात है। सिंधु घाटी में कई नदियां आती हैं जो सिंधु की सहायक नदियां हैं या वितरिकाएं हो सकती हैं। तो मोहनजोदड़ो जो है वो सिंधु नदी पर है, छानुदारो सिंधु नदी पर है, कालीबंगा घाघर नदी पे है, बनावली घाघर नदी पे है, लोथल भोगवा नदी पे है। ठीक है, कई बार ये प्रश्न भी आता है कि ये स्थल कौन से देश में पाया जाता है। ये अन्य एग्जाम्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि अगर आप रीट की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप राजस्थान पात्रता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो सिंधु घाटी सभ्यता वहां पर भी बहुत जोर शोर से पूछा जाता है। तो हड़प्पा पाकिस्तान में है, मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में है, चानुदारो पाकिस्तान में, कालीबंगा हमारे भारत में राजस्थान में पाया जाएगा, बनावली भी भारत हरियाणा में है, और लोथल जैसा कि मैंने बताया गुजरात में है और भारत में है। ठीक है, उसके बाद आपको यह भी ध्यान देना है कि सबसे पश्चिमी छोर पे कौन होगा। अगर मैं सिंधु घाटी सभ्यता को ऐसे मानूं, एक चतुष्कोण मानूं, एक क्वाड्रिलेटरल मानूं, तो इसका पश्चिमी छोर कौन सा है, पूर्वी छोर कौन सा है, उत्तरी छोर कौन सा है और दक्षिणी छोर कौन सा है। तो सबसे पश्चिम में आपको सुतका गेंदौर मिलेगा, सबसे वेस्ट में। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता के सबसे वेस्ट में आपको मिलेगा सुतका गेंदौर जो पाकिस्तान में स्थित है। सबसे पूर्व में आपको मिलेगा आलमगीरपुर, आलमगीरपुर आपको ईस्ट में मिलेगा, सबसे पूर्वी स्थल या सबसे पूर्वी छोर। दैमाबाद आपको मिलेगा सबसे दक्षिणी छोर में, और मांदा आपको मिलेगा सबसे उत्तरी छोर में। तो आपसे पूछा जा सकता है सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे उत्तरी स्थल कौन सा है, सबसे उत्तरी छोर में मौजूद स्थल कौन सा है, तो मंदा उत्तर दीजिएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। अनडेसिफर्ड स्क्रिप्ट, अपठनीय, जिसे कभी पढ़ा ही ना गया हो, ठीक है, जिसे पढ़ने में बहुत तकलीफ महसूस हुई हो या उसका सही उत्तर ना पता लगा पाया हो, तो आज भी हम सिंधु घाटी सभ्यता को डिकोड नहीं कर पाए हैं। ठीक है, कि इस सभ्यता की लिपि क्या है, ठीक है, इस सभ्यता की लिपि क्या है आज भी हम नहीं पता लगाए पाए हैं। जैसे हमारी हिंदी की लिपि कौन सी है, देवनागरी लिपि है कि नहीं है, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि क्या है, तो अपठनीय है, अनडेसिफर्ड है। इसे ध्यान रखिएगा, डिकोड नहीं कर पाए। कोशिश है, होपफुली आप कर पाएंगे फ्यूचर में, ऐसी मनोकामना करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन कैसे हुआ है, तो इस पे कई थियरी है कि आर्यन ने अटैक करा है। आपने सुना होगा कि आर्यन अटैक करके गए। क्या आर्यन की थियोरी बिल्कुल सही साबित होगी? तो आंसर है नो। आर्यन की जो थियोरी है कि आर्यन ने अटैक करा, ये थियोरी मोर्टिमर व्हीलर ने दिया है कि आर्यन ने सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों पर अटैक करा और सिंधु घाटी सभ्यता का पतन हो गया। आर्यन ने आगे जाके क्या शुरू करा, वैदिक काल। वैदिक काल एक कैसी सभ्यता है, शहरी सभ्यता है कि ये गांव की सभ्यता है? तो गांव की सभ्यता है, है ना। तो कोई शहरों को तबाह करके गांव खोलेगा क्या, या गांव का यहाँ पर स्थापना करेगा? कल को अगर भारत अमेरिका पर अटैक कर देता है तो क्या मान लीजिए भारत के कुछ गांव हैं, है ना, वो वाइट हाउस पे गाय भैंसे बांधेंगे, वाइट हाउस पे पशुपालन करना शुरू करेंगे, या वाइट हाउस पर एक गांव की सभ्यता की स्थापना करेंगे, ऐसा कुछ होगा क्या? एब्सोल्युटली नॉट, ठीक है। तो जो ऑलरेडी डेवलप्ड है उसे और डेवलप करा जाएगा। गॉट दिस पॉइंट? तो यहां पर इस थियोरी को रिजेक्ट कर दिया गया क्योंकि आर्यन ने आकर शहरी सभ्यता नहीं, यहां पर गांव की सभ्यता शुरू करी, ठीक है, ठीक है। चलो फिर आती है नदी, फिर आती है नदी अपना स्थान बदलती है, ठीक है। इसे जान लीजिए, ये समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। मेरा हर एक छात्र जो पहली बार पढ़ रहा है या जो पहले भी पढ़ चुका और भूल चुका है या जो इस बार एग्जाम में अपीयर हो रहा है, उनके लिए बहुत रामबाण साबित होता है, ठीक है। इनके नोट्स बनाइएगा, नोट्स बना के PW ऐप पर आपको ये पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। जो भी मैं यहाँ पे कंसेप्ट बता रहा हूँ ये सब आपको नोट्स मिल जाएंगे, पीडीएफ की फॉर्म में मिल जाएगा। PW ऐप पे लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी है, तो चिंता मत करिए। अगर कई बार ऐसा होता है कि सर हम आपके साथ सिंक्रोनाइज करते हुए लिख नहीं पाते, अगर आप लिख नहीं पा रहे हो तो कोई चिंता वाली बात नहीं है, ध्यान से सुनो, ऑब्जर्व करो, कॉन्सेंट्रेट करो, क्लियर। तो लैम्ब्रिक की थियोरी थी कि नदी अपना रास्ता बदलती, ये बात सही है, तो ये एक प्रोबेबल रीजन हुआ। इसके साथ कल भूकंप आया था, कल भूकंप फिर से आया था। मैंने आपको एक बात बताई थी ना कि जब ये ये आफ्टर शॉक है, ठीक है, मैंने आपको कुछ दिन पहले एक बात बताई थी कि कुछ दिन बाद फिर से एक भूकंप आएगा, ठीक है, और वो आया, लेकिन इस बार थोड़ा हल्का था, महसूस नहीं हुआ। तो भूकंप आते रहते हैं और जब भी ये सूर्य ग्रहण होता है, ठीक है, तो ये जितने भी कॉस्मिक वेव्स हैं, है ना, कॉस्मिक वेव्स के कारण आफ्टर शॉक्स डेवलप होते हैं। तो हो सकता है कि आने वाले तीन चार दिनों में आपको फिर से एक भूकंप महसूस हो, ठीक है। तो यहाँ पर रॉबर्ट राइक्स की थ्योरी थी जो टेक्टोनिक मूवमेंट यानी भूकंप से संबंधित थी। टेक्टोनिक मूवमेंट जब होती है, एक टेक्टोनिक प्लेट दूसरी टेक्टोनिक प्लेट से टकराती है तो अर्थक्वेक्स आते हैं, पर्वतों का निर्माण होता है। हिमालय का निर्माण कैसे हुआ? हिमालय का निर्माण हुआ एक टेक्टोनिक प्लेट दूसरी टेक्टोनिक प्लेट से टकराई, ठीक है। उसके बाद वन उन्मूलन, डिफॉरेस्टेशन भी हुआ है, ठीक है। डिफॉरेस्टेशन के बाद कुछ राजाओं ने अपना नियंत्रण खो दिया, ठीक है, कुछ राजाओं ने नियंत्रण खो दिया। जब जनता का राजा में विश्वास ही नहीं रहा तो किस बात की सभ्यता, किस बात का किंगडम, क्लियर। तो ये सभी रीजन है कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन हुआ। और सिंधु घाटी सभ्यता के बाद वो लोग पलायन कर गए वहां से, वो आ गए दोआब, गंगा और यमुना दोआब। तो जो आर्यंस हैं उन्होंने जो वैदिक कल्चर शुरू करा है वो गंगा नदी और यमुना नदी।
के बीच में आप देखोगे यहाँ पर जो केंद्रित रहा है वैदिक कल्चर, वो दोआब में रहा है। दोआब क्या होता है? दो नदियों के बीच का इलाका, गंगा और यमुना के बीच के इलाके में आप देखो सबसे ज्यादा पॉपुलेशन पाई गई। चलिए अब कुछ प्रश्न करते हैं। किस हड़प्पन स्थल को विशाल पत्थर की दीवारों से घिरा हुआ देखा गया या पाया गया? हड़प्पा, मोहनजोदारो, कालीबंगन या धोलावीरा? करिए उत्तर, करिए फटाफट उत्तर करो। आपको बताना है किस हड़प्पन स्थलों को विशाल पत्थर की दीवारों से। कोई आया है क्या क्लास में? कोई आया है क्या? चलो फटाफट। हाँ, उड़ान वो हो जाएगा, वो अपलोड हो जाएगा, ठीक है, एक दो दिन में वो अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत बढ़िया, धोलावीर यहाँ पर बिल्कुल सही है। डी यहाँ पर सोनी मिश्रा, पूजा सोनी, बहुत बढ़िया उत्तर करा है आपने, एब्सोल्युटली करेक्ट। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। धोलावीर बस्ती अन्य हड़प्पन साइटों से कैसे अलग है? ये दो भागों में बांटा गया, ये तीन भागों में बांटा गया, इसे चार भागों में बांटा गया या पांच भागों में बांटा गया? चलो जल्दी से इसका उत्तर करो। जो धोलावीर बस्ती है वो बाकी शहरों से कैसे अलग है, ये अपवाद क्यों माना जाता है, ये आपको बताना है, ठीक है। यस, तो इसे तीन भागों में बांटा गया, जैसा कि मैंने बताया था, ऊंचे स्थल मिले, फिर मध्य स्थल मिले और कुछ निचले स्थल मिले, ठीक है, थ्री पार्ट्स। बिल्कुल बहुत बढ़िया मोनी शर्मा, शीतल, अर्चना, बरखा, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न है, एक सामाजिक विज्ञान शिक्षक या शिक्षिका का निम्नलिखित में से कौन सा लक्ष्य होना चाहिए? एक सोशल साइंस टीचर का इनमें से क्या लक्ष्य होना चाहिए, ये आपको बताना है। हमारे अतीत पर दृष्टिकोण यानी पर्सपेक्टिव का निर्माण करना, तिथियों को सटीक रूप से कंठस्थ करना, हमारे अतीत को गौरवशाली बनाना या समुदाय के बीच केवल विरोधों को, द्वंद्वों को इंगित करना, ठीक है। करिए प्रश्न नंबर नौ का उत्तर फटाफट करिए। आप सब फ्यूचर SST टीचर्स हैं, आप भावी शिक्षक हैं, सामाजिक अध्ययन पढ़ाएंगे कल को किसी भी संस्थान में, आशा करता हूँ केवीएस में पढ़ाएं, एनवीएस में पढ़ाएं या किसी भी संस्थान में पढ़ाएंगे, ठीक है। तो आपके ऊपर लागू होती है ये बातें, ठीक है।
बहुत बढ़िया। हमारे अतीत पर एक दृष्टिकोण का निर्माण करना। अगर आप एक बेहतरीन सोशल साइंस टीचर हैं तो आप अपने बच्चों का एक दृष्टिकोण का निर्माण करेंगे। आप उनके ऊपर अपना दृष्टिकोण नहीं थोपेंगे, ठीक है। अकबर महान है या नहीं है, ठीक है, ये उनके कारनामों से उस बच्चे को खुद जज करने दीजिए। लेकिन अगर मैं थोपूं उनके ऊपर तो वो एक बेहतरीन शिक्षक की क्वालिटी नहीं है। खासकर सोशल साइंस, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो विवादों में रहेगा, ठीक है, जो हमेशा विवाद से संबंधित होगा। तो कभी भी विवाद को बढ़ावा न देकर आपका मेरा एग्जैक्ट ड्यूटी ये बनता है कि जो एक्चुअल फैक्ट्स है वो सामने रखें और अपनी ऑडियंस को डिसाइड करने दीजिए कि ये सही है या गलत है। समझ आई बात? तो कुछ ऐसा रचनात्मक दृष्टिकोण आप डेवलप करेंगे आने वाले अपने छात्रों का, ठीक है। एक छात्र कारगिल युद्ध के दौरान भारतीय सैनिकों के सामने आने वाली समस्याओं का अध्ययन करने में रुचि रखता था। वह कई सैनिकों का साक्षात्कार लेता है जिन्होंने कारगिल युद्ध में भाग लिया। ये सैनिक क्या माने जा सकते हैं? एक माध्यमिक स्रोत, एक प्राथमिक स्रोत, एक वास्तविक कथावाचक या आंतरिक स्रोत, ठीक है। फटाफट इसका उत्तर करिए। धन्यवाद पूजा। उत्तर करिए एवरीवन क्विकली। आपको बताना है, एक स्टूडेंट है जो इंटरव्यू करता है कारगिल के उन सैनिकों का, उन सोल्जर्स का जिन्होंने उस वॉर में पार्टिसिपेट करा है और उस वॉर में पार्टिसिपेट करते हुए क्या समस्याएं आई हैं उसके बारे में वो बात कर रहा है। तो उत्तर हो जाएगा प्राथमिक स्रोत, प्राइमरी सोर्सेस। क्यों प्राइमरी? इसलिए साथियों क्योंकि वो ओरिजिनल हैं, उन्होंने कारगिल का युद्ध होते हुए अपने आंखों से देखा है, है ना, ओरिजिनल है। अगला प्रश्न, जो टेराकोटा के खिलौने थे वो किस लिए बनाए गए थे? टेराकोटा के जो खिलौने थे साथियों वो सेरिमोनियल्स के लिए बनाए गए थे, बिजनेस के लिए बनाए गए थे, या वेपन या बच्चों के लिए बनाए गए थे, ठीक है। इसको मैं हिंदी में भी बता दूं, सेरेमोनियल्स यानी किसी प्रकार का कोई यहाँ पर सेलिब्रेशन हो रहा है, ठीक है, बिजनेस किसी प्रकार का व्यवसाय है, वेपन हथियार या बच्चों के लिए बनाए गए थे। तो टेराकोटा के खिलौने बहुत ही आसान है, ये बच्चों के लिए बनाए गए थे, ठीक है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता को और किस नाम से जाना जाता है? इसे प्राचीन ग्रीक सभ्यता बोला जाता है, इसे मेसोपोटामिया सभ्यता बोला जाता है, इसे हड़प्पा सभ्यता बोला जाता है, या इसे माया सभ्यता बोला जाता है। प्रश्न नंबर बारह का उत्तर करिए फटाफट, सिंधु घाटी सभ्यता को और किस नाम से जाना जाता है? जल्दी से उत्तर करिए इसको।
हाँ थोड़ी देर पहले ही बताया था बरखा सिंह, बिल्कुल है। अर्चना, कोई इशू नहीं है, चलो उत्तर करो। बहुत बड़े, इसे हड़प्पन सभ्यता के नाम से जाना जाता है, ठीक है। 1921 की बात है, दयाराम साहनी जी के द्वारा हड़प्पा सभ्यता और जॉन मार्शल इनके साथ थे, हड़प्पा शहर का उत्खनन हुआ। हड़प्पा शहर सबसे प्राथमिक शहरों में से एक है। हड़प्पा सभ्यता मुख्य शहर होने के कारण इसे सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा नाम के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान दीजिए, हड़प्पा अलग बात है, हड़प्पन सभ्यता अलग बात है, ठीक है। यदि आपसे पूछा जाए हड़प्पा शहर कौन सी नदी पे था तो आप रावी नदी बोलेंगे। यदि आपसे पूछा जाए हड़प्पन सभ्यता कौन सी नदी पे थी तो आप सिंधु नदी बोलेंगे, ठीक है। दोनों के उत्तर अलग हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह, सिंधु घाटी सभ्यता का विकास किस दौरान हुआ, यानी आपको वो एज बतानी है। हालांकि ये सभी जो एजेस हैं वो लगभग लगभग करीब हैं, लेकिन एग्जैक्ट एनसीईआरटी को फॉलो करते हुए आपको बताना है सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो किस दौरान फ्लरिश हुई है या उसकी स्थापना कब हुई है। तो 2200 ईसा मसीह पूर्व से लेकर 1700 ईसा मसीह पूर्व, 2400 से 1800, 2600 से 1900 या 2100 से 1750 ईसा मसीह पूर्व। करिए फटाफट। ये थोड़ा सा कठिन हो जाता है प्रश्न क्योंकि काफी काफी पास हैं ऑप्शंस, पास पास ऑप्शंस हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा 2600 ईसा मसीह पूर्व से लेकर 1900 ईसा मसीह। बीसीई का मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा, और ये 700 वर्ष तक आप देख सकते हैं सिंधु घाटी सभ्यता। हालांकि इससे पहले भी सिंधु घाटी सभ्यता शुरू हो गई है, परंतु कोई भी चीज एकदम से शुरू नहीं होती है और कोई भी चीज एकदम से खत्म नहीं होती है। मान लीजिए एक घर बन गया, दो घर बन गया, तो उसे सभ्यता नहीं कह सकते। सभ्यता मतलब कहीं दूर दूर तक आपको कहीं घर मिले, कल्चर मिले, एक संस्कृति मिले, उसे सभ्यता कहा जाता है, ठीक है। तो खत्म होने में भी समय लगेगा और शुरू होने में भी समय लगेगा। प्रश्न नंबर चौदह, सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान कौन सा परिवहन के साधन के रूप में प्रचलित हुआ? तो आपको बताना है ट्रांसपोर्ट यानी परिवहन कौन सा देखा जाता था, बैलगाड़ियां, घोड़ा चालित वाहन, साइकिल या सभी। सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान कौन सा प्रमुख ट्रांसपोर्ट था, ये आपको बताना है। फटाफट बताओ। यस, लड्डू, पुतुल लड्डू, आपका सरनेम बहुत बढ़िया है भाई, आपका नाम पढ़ते ही।
अच्छे अच्छे विचार आते हैं। चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया। तो इसे भावनाओं में मत बहना, सभी मत मार्क कर देना, ठीक है। तो बुलक कार्ट्स या बैलगाड़ियाँ, ठीक है, यानी वो लोग क्या पहियों के बारे में जानते थे, क्या वो व्हील टेक्नोलॉजी जानते थे? तो आंसर है यस, ठीक है, उन्हें पहियों से संबंधित तकनीक का ज्ञान था और व्हील टेक्नोलॉजी के बारे में जानते थे। वहाँ पर मातृ सत्तात्मकता भी देखी गई है, वहाँ पर कॉटन यानी कपास की खेती भी देखी गई है, और ये जो सभ्यता है बहुत आधुनिक रूप में डेवलप हुई है, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सी धातु के बारे में सिंधु घाटी सभ्यता के लोग नहीं जानते? डबल स्टार लगा रहा हूं इस प्रश्न पे, कई बार पूछा गया है कौन सी वो धातु है जिसके बारे में सिंधु घाटी सभ्यता के लोग नहीं जानते? ताम्र यानी कॉपर, कांसा यानी ब्रॉन्ज, चांदी या लोहा। जल्दी से इसका उत्तर करिए। देखिए सभी को डुबा लेता है, हाँ। तो दुनिया की सबसे खतरनाक नदी कौन सी है साथी? दुनिया की सबसे खतरनाक नदी कौन सी है? तो दुनिया की सबसे खतरनाक नदी है भावना, इसमें बह जाते हैं सब। तो भावनाओं में बहने का नहीं, ठीक है, और अपनी अवधारणाओं पर यकीन करते हुए, अपने कंसेप्ट्स, अपने अभ्यास पर यकीन करते हुए उत्तर करना है। बिल्कुल सही है। तो उन्हें लोहे का ज्ञान नहीं था साथियों, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को लोहे का ज्ञान नहीं था, वो वैदिक एज थी या वैदिक कल्चर है, वैदिक संस्कृति है, बाद में जाके जिन्होंने लोहे का ज्ञान हुआ है। कॉपर की बात करें, ताम्र की बात करें तो राजस्थान में ये अवशेष मिले हैं हमें, और ओमान, ओमान वो देश था जहां से कॉपर का टेक्नोलॉजी सिंधु घाटी सभ्यता में आया है, ठीक है। ब्रॉन्ज की बात करें तो ईरान और अफगानिस्तान। ब्रॉन्ज क्या होता है साथियों? ब्रॉन्ज एक एलॉय है जिसमें टिन और कॉपर पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? टिन और कॉपर, ठीक है। तो ईरान और अफगानिस्तान से ये टेक्नोलॉजी आई है, ये तकनीक आई है, इसका इस्तेमाल करते हुए वो ब्रॉन्ज के मेटल्स के, ब्रॉन्ज के एलॉय के धातु के और ऑब्जेक्ट्स बनाते थे, वस्तुएं बनाते थे। तो ब्रॉन्ज एक एलॉय, ये ध्यान रखिए, इसलिए कई बार इसे ब्रॉन्ज एज भी कहा जाता है या कांस्य युग भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ब्रॉन्ज का काफी यहाँ पर इस्तेमाल हुआ। तो लोहे का ज्ञान उन्हें नहीं था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, निम्नलिखित में से कौन सा शहर सिंधु घाटी सभ्यता के पश्चिमी सीमा है? तो वेस्टर्न मोस्ट बाउंड्री जो फॉर्म करता है वो आलमगीरपुर था, सुतका गेंदौर था, दैमाबाद था या मंदा था। अगर इस क्लास में सक्रिय हैं तो इसका उत्तर बिल्कुल सही देंगे और गलत नहीं देंगे।
यस, फटाफट आज का शेड्यूल मैं बता दूं अभिलाषा, आज आपको ध्यान रखना है चार बजे अभी social studies है, छः बजे आपका पर्यावरण होगा, सारिका मैम लेके आएंगी ईवीएस, ठीक है। और एट पीएम आपका मैथ्स होगा, दीपक सर लेके आएंगे, इसे आपको करना है। और आपके लिए एक बेहतरीन तोहफा है, बेहतरीन तोहफा है कि एक मैराथन लेके आ रहे हैं और ये मैराथन ऑल सब्जेक्ट पीवाईक्यू को कवर करेगा। CTET में 2011 से लेकर 2021 तक के जितने भी प्रश्न हैं उनको कवर करते हुए एक मैराथन लेके आ रहे हैं जो सभी विषयों से संबंधित होगा। और ये मैराथन के लिए इंतजार करिए, आपको सभी सूचना हमारे कम्युनिटी सेक्शन तक दे दी जाएगी, ठीक है। तो आलमगीरपुर, सुतका गेंदौर, दायमाबाद या मंदा, तो बिल्कुल यहां पर बी जिन्होंने उत्तर दिया है सुतका गेंदौर बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। पुरुष और महिला कंकाल अवशेषों के अध्ययन और उनमें विभेद करने के लिए हमें ध्यान देना चाहिए। ये प्रश्न भी आपका पिछले ही साल CTET 2021 में दिसंबर में पूछा गया है, 16 या 17 दिसंबर को पूछा गया है। जनवरी में भी ये प्रश्न रिपीट हुआ। इतना ये प्रश्न रिपीट हो रहा है कि इसकी जो बुनियादी ज्ञान है वो अगर आपने जान लिया तो ऐसे प्रश्न आप यूं चुटकियों में कर जाओगे, लेकिन बुनियादी ज्ञान अगर नहीं जाना तो वो बंदा कंफ्यूज हो जाएगा और कंफ्यूज होते होते कुछ और क्वेश्चन मार्क कर जाएगा, ठीक है, या कुछ और ऑप्शन मार्क कर जाएगा जो गलत कर जाएगा। तो पुरुष और महिला कंकाल अवशेषों के अध्ययन और उनमें विभेद करने के लिए हमें ध्यान देना चाहिए। पहने हुए आभूषण पर क्योंकि ये महिला को दर्शाता है, पहला ऑप्शन। हड्डियों की संरचना पर क्योंकि बड़े कूल्हे की हड्डी एक महिला को दर्शाती है, दूसरा ऑप्शन। हड्डियों की संरचना पर क्योंकि बड़े कूल्हे की हड्डी एक पुरुष को दर्शाता है, तीसरा ऑप्शन। साथ में दफनाए गए हथियारों पर क्योंकि यह पुरुष को दर्शाते हैं, चौथा ऑप्शन। इसका सही उत्तर करना है आप सभी को। ध्यान दीजिए, जो बोन स्ट्रक्चर की बात करी गई है वो दो ऑप्शन में करी गई है। जो हड्डियों का ढांचा है ये दो ऑप्शन में करा गया है, इस चीज को ध्यान रखिए। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, क्योंकि जो कूल्हे की हड्डी होती है वो महिलाओं को इसलिए दर्शाती है क्योंकि महिलाओं में ही क्षमता है बच्चे को जन्म देने की, पुरुषों में वो क्षमता ना तो प्राचीन काल में थी, ना आधुनिक काल में है और ना कभी होगी, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिए, बी बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 18। उपनिषद के बारे में तीन कथन दी गए हैं, आपको बताना है उपनिषद के बारे में कौन सा कथन सही है, ठीक है। फटाफट इसका उत्तर करिए। अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए गए, ठीक है, और विचार जिनमें आत्मा और सार्वभौमिक आत्मा का विवरण किया गया है, ठीक है। तो इनमें से कौन सा कथन उपनिषद से संबंधित है ये आपको बताना है। करो फटाफट इसका उत्तर। यस, क्विकली इसका उत्तर करिए।
तो ध्यान दीजिए, उपनिषद का मतलब क्या होता है? निष धातु का मतलब होता है बैठना। उपनिषद यानी समीप या निकट बैठना, ठीक है, निकट यानी पास, समीप बैठना, गुरु के समीप बैठना और सीखना। तो इसमें साथियों सरल बातों पे ध्यान दिया जाता था, ठीक है, बहुत जटिल बातें नहीं करते थे, बातें करी जाती थी ज्ञान की, जीवन कौशल की। अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच के वार्तालाप को कहा जाता था उपनिषद, जो विद्यार्थियों को टीचर्स बताते थे अपने पास बैठकर, और यहाँ पर उसे सरल रूप में, सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत करा जाता था। इसका मतलब क्या है, जैसे वाल्मीकि जी हैं, ठीक है, वाल्मीकि जी ने जो रामायण लिखी है और बहुत बड़े ग्रंथ लिखे गए हैं, तो उनका सरल भाषा का उपयोग करना, आप देखते हैं वेदों की भाषा है, वैदिक संस्कृत है, बहुत जटिल भाषा है, तो वेदों वेदों को भी बताया गया है, लेकिन सरल भाषा का उपयोग करना बहुत ज़रूरी था। तो ये जो वेदांग हैं या वेदों के बाद ये जो ग्रंथ आए हैं, ये सरल भाषा का प्रयोग करते थे जिससे आम आदमियों तक सारी बातें बताई जाए। ये वो विचार है जिसमें आत्मा और सार्वभौमिक आत्मा का विवरण किया गया है। ये तीनों ही कथन सही हैं, तो उत्तर हो जाएगा डी। जिन्होंने इसका उत्तर डी दिया है बिल्कुल सही उत्तर दिया है, ए नहीं होगा, डी बिल्कुल सही है, तीनों कथन एब्सोल्युटली करेक्ट है, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न नंबर 19। भारत में पुरापाषाण युग के दौरान शुतुरमुर्ग कैसे, शुतुरमुर्ग होते थे, यह हमें कैसे पता है, ठीक है, या नहीं होते थे, ये पहला कथन है, ठीक है। पहला कथन क्या है साथियों कि भारत में पुरापाषाण युग में यानी पैलेोलिथिक पीरियड में शुतुरमुर्ग होते थे, ऑस्ट्रिचेस होते थे। इसकी हमें कैसे पुष्टि हुई? महाराष्ट्र में बड़ी मात्रा में शुतुरमुर्ग के अंडों में छिलके मिलते हैं। तो इनमें से कौन सा कथन सही है, कौन सा गलत है, ठीक है, आपको ये बताना है। क्लियर, कौन सा सही है, कौन सा गलत है। हाँ, यहाँ पर बरखा सिंह पूछ रही है सर बी कैसे होगा, तो इसको मैं बता दूं, जो उपनिषद है वो वेदों जितना जटिल नहीं है, या वो उनकी भाषा वैदिक संस्कृत जितनी जटिल नहीं है, उनकी भाषा को सरलता से बताया गया है, सरल रूप दिया गया है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। क्लियर, तो इसलिए बी कथन सही है। अब आपको बताना है ऑस्ट्रिचेस के बारे में कि कौन सा कथन सही है। यस, तो ध्यान दीजिए, भारत में पुरापाषाण जो युग था उसमें शुतुरमुर्ग पाए जाते थे, ये कथन बिल्कुल सही है।
ट्रू है, एब्सोल्युटली करेक्ट, ये बात बिल्कुल सही है। सर कैसे आज क्यों नहीं मिलते? तो पूरा पाषाण काल में हमें कई ऐसे अवशेष मिले हैं, गुफाएं मिली हैं जहां पर शुतुरमुर्ग के चित्र देखे गए या शुतुरमुर्ग के छिलके मिले हैं। अब शुतुरमुर्ग का जो अंडा होता है आप जानते हैं वो सबसे बड़ी कोशिका भी होता है और उसकी जो शेल होती है, आउटर मोस्ट जो लेयर होती है, बाहरी परत, उसकी लाइफ बहुत ज़्यादा होती है। तो शुतुरमुर्ग के जो हमें छिलके मिले हैं, अंडों के जो छिलके मिले हैं, वो महाराष्ट्र के पटने शहर से मिले हैं। पटने शहर कहाँ है साथियों? महाराष्ट्र में है। यहाँ से हमें शुतुरमुर्ग के अंडों के अवशेष मिले हैं, छिलके मिले हैं, इसलिए ये दोनों ही कथन सही है। तो A is true, A and B are true, ये बात बिल्कुल सही है। तो 19 का उत्तर बी हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्राचीनतम लघु चित्रकला किस पर बनाए जाते थे? ठीक है, जो अर्लीस्ट मिनिएचर पेंटिंग्स होती थी साथियों, वो किस पे बनाए जाते थे? वो किसी पॉट यानी मटका या पात्र पे बनाए जाते थे, वो ताड़ पत्र पे बनाए जाते थे, वो कागज पे बनाए जाते थे, या वो लकड़ी की तख्ती पे बनाए जाते थे? ये आपको बताना है किस पर बनाए जाते थे। ये सही विकल्प आपको चूज करना है। यस, प्रश्न नंबर 20 का उत्तर करिए फटाफट। ध्यान दीजिए अब इसको, तो सोच समझ कर उत्तर देना है, ठीक है। देखो, मिनिएचर लघु चित्रकला जो है वो कागज पे भी बनाई जाती है, परंतु प्रश्न है कि प्राचीनतम यानी अर्लीस्ट, तो पहले तो कागज नहीं था ना साथियों, तो कागज तो नहीं होगा। पॉट यानी पात्र पे थे देखे गए, भुर्ज के पेड़ों की छाल पे देखे गए हैं, ताड़ पत्रों पे देखे गए हैं, लकड़ी की तख्ती पे देखे गए हैं। तो ए, बी और डी ये तीनों ही सही हैं। ए, बी और डी कहाँ पाया गया है साथियों? ये बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ए, बी और डी यहां पर पाया गया है, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न ये है कि मानचित्र, सिक्के एवं समय रेखा ये किस शिक्षण से संबंधित है? ठीक है, अगर मुझे मैप्स के बारे में बताना है यानी मानचित्रण, अगर मुझे कॉइन सिक्कों के बारे में बताना है और मुझे टाइमलाइंस के बारे में बताना है, तो वो कौन सा विषय है जिसको मैं पढ़ा रहा हूं बतौर एक सामाजिक विज्ञान के शिक्षक के आधार पे, ठीक है। तो आपको बताना है अर्थशास्त्र पढ़ा रहा हूं, राजनीतिक एवं सामाजिक विज्ञान पढ़ा रहा हूं, इतिहास पढ़ा रहा हूं या समाजशास्त्र पढ़ा रहा हूं। आपको ये बताना है मैं क्या पढ़ा रहा हूं, ठीक है। प्रश्न नंबर 21 का उत्तर करिए फटाफट। प्रश्न नंबर 21 जल्दी से। और PW ऐप पर आपको इसका मिल जाएगा नोट्स, एक घंटे बाद आपको इसके नोट्स मिल जाएंगे, ये जो पीडीएफ है ये मिल जाएगा, ये प्रश्न मिल जाएंगे, इनका अध्ययन आप करते हैं।
बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर मैं हिस्ट्री, इतिहास पढ़ा रहा हूँ। कैसे? सिक्के एक प्राथमिक स्रोत होते हैं। मैप्स क्या सिर्फ भूगोल शास्त्र में पढ़ाए जाते हैं? ऐसा नहीं है। मैप्स जो है, मानचित्रण जो है, वो इतिहास में भी पढ़ाए जाते हैं, ठीक है। कॉइन्स यानी सिक्के जो हैं साथियों, वो राजनीतिक और जो आपके इतिहास में एक प्राथमिक स्रोत का रूप होता है। जैसे अभी मैंने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में बताई, तो सिंधु घाटी सभ्यता के जो मोहरे थी वो उनके सिक्कों के रूप में देखी गई, उनकी मुद्रा, उनकी करेंसी के रूप में देखी गई। टाइमलाइंस क्या होती है? टाइमलाइंस वो होती है जिसे आप समय रेखा कहते हो, यानी समय में पहले कौन सा राजा आया, जैसे भजसा, ठीक है। अगर मैं मुगल शासन की बात करूं और ग्रेट मुगल की बात करूं तो पहले बाबर आया, हुमायूं आया, फिर अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। ये क्या है? ये आपका एक टाइमलाइन है जिसे जिनोलॉजी भी कहते हैं या वंशावली भी कहते हैं, वंशावली भी कहते हैं, ठीक है। उसी के साथ आप हसीना माशुका के रूप से मैंने आपको बताया है, हसीना माशुका पहले हरियंक आता है, फिर शिशुनाग वंश आता है, फिर आप देखते हो नाग, हमारे नंदा वंश आता है, मौर्य वंश आता है, ठीक है। तो ये एक टाइमलाइन है, ये एक वंशावली। क्लियर? अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न नंबर 22, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्रोत का प्रतीक नहीं है? आपको बताना है which of the following does not represent a primary source, ठीक है। इनमें से एक प्राथमिक स्रोत कौन सा नहीं होगा? मौसम की दैनिक जानकारियों का संग्रह, भारत के आर्थिक सर्वेक्षण की समीक्षा, जन्म एवं मृत्यु का पंजीकरण, हड़प्पा के नृत्य करती हुई लड़की की प्रतिरूप, ठीक है। तो जल्दी से <coughs> इसका उत्तर करिए, कौन सा इनमें से एक, यस, कौन सा इनमें से एक प्राथमिक स्रोत नहीं है, आपको ये बताना है। करिए उत्तर, प्रश्न नंबर 22 का उत्तर करना है आपको। अंकित कुमार का उत्तर आ गया, माही, शीतल, पारुल, पुतुल, बिल्कुल सही है, हिफ्जुर रहमान, परवीन खातून, बहुत बढ़िया भाई। देखो इसे ध्यान से समझिए, प्राथमिक स्रोत नहीं है यानी वो क्या होगा, या तो वो द्वितीयक होगा या फिर वो तृतीयक होगा, और वो एक ओरिजिनल सोर्स तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है, वो कोई गवर्नमेंट रिकॉर्ड भी नहीं होगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, हड़प्पा की नृत्य करती हुई लड़की का प्रतिरूप, ठीक है, यानी यहाँ पर रेप्लिका बनाई गई है। रेप्लिका मतलब, अब ये रेप्लिका मान लीजिए हड़प्पा की सभ्यता का उत्खनन करते हुए हमें एक मूर्ति मिली एक डांसिंग गर्ल का मूर्ति है, ठीक है, एक लड़की है जो नृत्य कर रही है। अब उसका मैंने फोटो खींचा, रेप्लिका ले लिया, फोटो खींचकर एनसीईआरटी में बांट दिया या डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। अब वो रेप्लिका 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 प्रतिरूप उसके बनते जा रहे हैं, तो क्या वो ओरिजिनल सोर्स है? नहीं साथी, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये वाला जो है ये सेकेंडरी सोर्स होगा और इसलिए उत्तर आपका सी हो जाएगा, ओनली डी होगा, इस बात को ध्यान रखिए, ठीक है, क्लियर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। समय और स्थान की समझ को विकसित करने के लिए उपयोग में क्या लाना होगा? केवल मानचित्र, केवल समय रेखा, मानचित्र एवं समय रेखा या ग्लोब तथा मानचित्र। अगर मुझे टाइम और स्पेस इनकी अवधारणाओं को समझना है, ठीक है, ये आपको बताना है, तो मुझे क्या यूज करना होगा? मानचित्र, समय रेखा, मानचित्र समय रेखा या ग्लोब तथा मानचित्र। तो सिंपल है, इसका लॉजिक भी समझ लीजिए। जब भी हम समय की बात करेंगे तो हम वंशावलियों का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, यानी टाइमलाइंस का इस्तेमाल करते हैं इस समय में पहले कौन आया। जब हम स्थान की अवधारणा की बात करते हैं तो हम मानचित्रण का इस्तेमाल करते हैं। मानचित्रण स्पेस बताता है, ठीक है, या स्थान की अवधारणाओं को बताता है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा आपका सी, जहां पर मैप्स और टाइमलाइंस दोनों पाए जाएंगे। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 24। सामाजिक विज्ञान के शिक्षक हैं भोपाल में, ठीक है, आप भोपाल में सामाजिक विज्ञान के शिक्षक हैं। पूर्व इतिहास काल के लोगों से विद्यार्थियों को परिचित कराने के लिए सर्वोत्तम शिक्षा शास्त्रीय विधि कौन सी होगी? तो आपको बेस्ट टीचिंग मेथोडोलॉजी बतानी है या बेस्ट पेडागॉजिकल स्ट्रेटेजी बतानी है कि अगर पहला ऑप्शन आप भीमबेटका की गुफाओं का भ्रमण करवाए, दूसरा मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग से प्रकाशित एक पुस्तक से पठन एवं चर्चा करी आपने, ठीक है, आप व्याख्यान के लिए दिल्ली से एक विशेषज्ञ को आपने आमंत्रित करा, एक एक्सपर्ट बुलाया आपने दिल्ली से उस टॉपिक पर चर्चा करने के लिए, और एक अभिलेखागार का भ्रमण करा आपने। तो यदि आपको प्री हिस्टोरिक पीपल किसके बारे में बताना है, पहले ये ध्यान लीजिए, पूर्व इतिहास काल में जो लोग रहते थे, तो ध्यान दीजिए इसमें सब डी मार्क कर रहे हैं, ठीक है, सब डी मार्क कर रहे हैं। अरे भाई, भीमबेटका की गुफाएं क्यों फेमस है? भीमबेटका की गुफाएं जो हैं वो आरंभिक मानवों का रहन सहन, आरंभिक संग्रह, आरंभिक मानव मानव कैसे शिकार करता है ये बताती है ना। तो इससे बेस्ट क्या होगा?
तो भीमबेटका का भ्रमण होगा कि नहीं होगा? अगर आप एक अभिलेखागार में जा रहे हो, अगर आप किसी आर्काइव में जा रहे हो या किसी म्यूजियम में जा रहे हो, वहां तो बहुत चीजें होंगी, लेकिन मुझे बताना है सिर्फ अर्ली ह्यूमंस के बारे में या प्री हिस्टोरिक पीपल के बारे में, ठीक है। तो यहां पर उत्तर हो जाएगा भीमबेटका। क्यों भीमबेटका का भ्रमण क्यों होगा? क्योंकि एक तो फील्ड विजिट है, बच्चा सबसे ज्यादा सक्रिय रहेगा, बच्चा सबसे ज्यादा एक्टिव रहेगा, ठीक है। Field visit are the best teaching methodology, ये बात आप जानते हैं, जो भ्रमण विधि होती है वो सबसे बेस्ट होती है। तो या तो ए ऑप्शन होगा या डी ऑप्शन होगा। अब ए और डी में से बेस्ट क्या होगा कि आप भीमबेटका में ले जा रहे हैं, यानी वास्तविक स्रोतों से रूबरू करा रहे हैं। उन गुफाओं में चित्रण को देखकर बच्चे कितने ज्यादा सक्रिय हो जाएंगे कि पुराना आदमी ऐसा था, प्राचीन आदमी ऐसा था, ठीक है। तो ए इसका बिल्कुल सही उत्तर था। समझ में आया ना? ये चीज ध्यान रखिए और ऐसे ही आप कंफ्यूज हो जाएंगे। मैं दोबारा बता रहा हूं, दुनिया की सबसे खतरनाक नदी कौन सी है? अमेजन नहीं, नाइल नहीं, भावना। क्योंकि भावनाओं में सब बह जाते हैं, तो ध्यान दीजिएगा इसको। अगला प्रश्न है, चलिए अब नेक्स्ट जो हम टॉपिक पे बात करेंगे वो वेदों पे बात करेंगे और वेदों पे हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। वेदों पे चलते चलते कुछ प्रश्नों का उत्तर करती जाइए। गायत्री मंत्र किस वेद से संबंधित है, जरा बताइए फटाफट। <coughs> छह बजे आपका ईवीएस का क्लास है, ध्यान रखिएगा। आठ बजे आपका मैथ्स का क्लास है आज। टाइम टेबल आपको कम्युनिटी पे मिल जाता है। रोज ग्यारह बजे प्रैक्टिस सेशन होता है, ठीक है। उसके बाद चार बजे जो होता है आपका वो थियरी सेशन होता है, और ये थियरी सेशन चार बजे, छः बजे और आठ बजे तीन टाइम में होता है, ठीक है। गायत्री मंत्र किस वेद से संबंधित है? तो गायत्री मंत्र जो है हमारा सबसे पुराना वेद, ऋग्वेद जो है आप जानते हैं दुनिया की सबसे पुरानी ओल्डेस्ट रिटर्न किताब है। ऋग्वेद के मंडल तीन से लिया गया है, मंडल थ्री से लिया गया है हमारा गायत्री मंत्र, ठीक है। <coughs> इसे ध्यान रखिएगा। वेदों की संख्या कितनी है? तो आप भी जानते हैं वेदों की संख्या जो है वो चार है, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद। ये जो वेदों की संख्या है इनमें अथर्ववेद को बाद में ऐड करा गया, पहले मुख्य जो थे वो तीन ही वेद थे जिसे वेद त्रि के रूप से जाना गया, जिसमें ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद आते थे, ठीक है। तो आज का होमवर्क क्वेश्चन आप सभी के समक्ष ये रहा। जाते जाते जैसे मैंने बताया हर कक्षा में मैं आपको एक होमवर्क सेशन देके जाता हूँ, एक गृह कार्य देके जाता हूँ। तो आज का गृह कार्य वेदों से संबंधित है, क्योंकि अगली कक्षा में हम वेदों पे डिस्कशन करने जा रहे हैं। वेदों को अच्छे से पढ़ेंगे, कैसे किस प्रकार आपके एग्जाम में वेदों से प्रश्न आए हैं उनको जानेंगे। ऋग्वेद के विषय में निम्नलिखित में से तीन कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए, ठीक है। ये पैंतीस सौ वर्ष पूर्व लिखा गया था, इसकी रचना संस्कृत में की गई थी, इसमें एक, एक हजार से अधिक श्लोक हैं। तो इनमें से ए और बी, बी और सी, ए और सी और ए बी सी, इनमें से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है, ठीक है।
ये आपका आज का होमवर्क क्वेश्चन है। And thank you everyone for being with me. Absolutely beautiful audience and I am glad to have you in my class. Thank you for being with me. ऐसे ही सदैव तत्पर रहिए और अपने लक्ष्य प्राप्ति में जुड़े रहिए, लगे रहिए और सफलता आपको ज़रूर मिलती है। जय हिंद, जय भारत। बाल दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।